तो hello friends, welcome back to my channel. और फ्रेंड, आज की इस वीडियो सीरीज़ में हम लोग बात करने वाले हैं Computer Organisation And Architecture के रिगार्डिंग। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आपका जो अगला पेपर है वो COA का ही है, तो मैंने सोचा कि उस पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के रिगार्डिंग, इंपॉर्टेंट टॉपिक के रिगार्डिंग वीडियो सीरीज़ बना दिया जाए। क्लियर? तो सबसे पहले मैं बात करूंगा 5 यूनिट के अंदर, यूनिट नंबर 5 के अंदर आपको कौन-कौन से टॉपिक ध्यान में रख के चलने हैं और इसी सीक्वेंस में आपको पढ़ना है। और जो जो टॉपिक हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में आने के चांसेस इसके बहुत ज़्यादा हैं। सबसे पहला आपका टॉपिक है मल्टी प्रोसेसर, यानी आपको मल्टी प्रोसेसर के बारे में जानकारी होना चाहिए, पूरा उसका कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ आपको पाइपलाइनिंग का कंसेप्ट पता होना चाहिए कि पाइपलाइनिंग क्या होता है, क्या उसका प्रोसीजर होता है। साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए वेक्टर और एरे प्रोसेसिंग क्या होता है, क्योंकि ये डायरेक्टली शॉर्ट नोट्स में आ जाता है कि explain about the vector processing और एरे प्रोसेसिंग। और साथ ही साथ जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है आपका रिस्क एंड सिस्क, यानी इसके बीच का डिफरेंस भी आपको पता होना चाहिए। तो यूनिट नंबर 5 का ये कंसेप्ट है आपका। यूनिट नंबर 4 के अंदर आपको पता होना चाहिए रोम क्या होता है, रोम्स के रिगार्डिंग जितने भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होते हैं, ईपी रोम क्या होता है, इसके टाइप क्या होते हैं, रैम के बारे में आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए कि मैग्नेटिक टेप क्या होता है, मैग्नेटिक डिस्क क्या होता है, और साथ ही साथ आपको मैपिंग का कंसेप्ट पता होना चाहिए यूनिट नंबर फोर, फोर के अंदर। और साथ ही साथ हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो है आपका वर्चुअल मेमोरी। तो ये बेसिकली क्या है, यूनिट नंबर 5 और 4 का पूरा कंसेप्ट है, आपका पूरा टॉपिक है। तो आप इसको लिखते चलिएगा अगर आप नोट्स बना रहे हैं या फिर कुछ लिख रहे हो तो, ताकि आपको क्लियर हो जाएंगे कौन कौन से टॉपिक आपको ध्यान में रखना है। आइए हम देखते हैं यूनिट नंबर थर्ड हमारा कौन कौन सा है। यूनिट नंबर थर्ड के अंदर हमने कौन कौन से टॉपिक को रखा हुआ है। क्लियर? यूनिट नंबर थर्ड आपका हो गया, जिसमें सबसे पहला टॉपिक को हमने रखा है बसेस। जी हाँ दोस्तों, जो आपके बसेस होते हैं, जैसे पीसीआई बस हो गया या फिर एससी एसआई बस हो गया, यूएसबी हो गया, ये सारे क्या हैं, ये जो तीनों आपको दिख रहे हैं ना, ये एक लाइनिंग में भी आ सकते हैं, 7 नंबर में इन, इन तीनों को भी दे सकता है या फिर अलग-अलग करके भी दे सकता है। तो आपको फोकस कर लेना है, अपने अकॉर्डिंग इसको तैयार आप कर लीजिए। उसके बाद आपको सिंक्रोनस और असिंक्रोनस के बारे में पता होना चाहिए क्या होते हैं, काउंटर जो होता है आपका। और साथ ही साथ जो आपको लास्ट देख लेना है यूनिट नंबर 3 के अंदर, वो डीएमए देख लेना है और इनपुट आउटपुट प्रोसेसर देख लेना है आपको। क्लियर? तो ये यूनिट नंबर थर्ड का पूरा टॉपिक है जिसका ध्यान में होना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। अगर आपको इसका नोट्स वगैरह चाहिए तो आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं, कोई उसमें, अ, रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि हाँ आपको नोट्स लेना ही लेना है। आप चाहें तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो सीरीज को भी देख के इन सारे टॉपिक के आंसर को वहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं। वहाँ पे हमने अच्छी तरीके से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रोवाइड कर रखा है चीज़ों को। यूनिट नंबर आपका थर्ड हो गया। यूनिट नंबर अगर मैं सेकेंड की अब बात करूँ, यूनिट नंबर सेकेंड में आपको क्या-क्या देना है, तो ब्रांड यूनिट नंबर सेकंड पे थोड़ा सा आपको ज़्यादा ध्यान देना है। ज़्यादा ध्यान देने का मेरा मेन पर्पस इससे है क्योंकि ये न्यूमेरिकल पोर्शन है। यूनिट नंबर सेकंड पूरा आपका न्यूमेरिकल पे आधारित होता है और जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे यूनिट नंबर सेकंड से ही पूछे जाएंगे, जिसमें आपको पता होना चाहिए कि एडिशन किस तरह से होता है, मल्टीप्लीकेशन किस तरह से होता है, या फिर सब्ट्रैक्शन किस तरह से होता है, 4 बिट का सब्ट्रैक्शन, 8 बिट का सब्ट्रैक्शन, ओके, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। Then आपका जो सेकेंड है वो है आपका बूथ्स एल्गोरिथम। जी हाँ दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड वीवीआई ये है। आप अगर आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएगा तो इससे आधारित जरूर न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएगा फ्रेंड। तो बूथ्स एल्गोरिथम को आप कर लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग। यूट्यूब पे बहुत सारे लेक्चर्स पड़े हुए हैं, आप उनको देख के क्लियर कर सकते हैं और न्यूमेरिकल क्वेश्चन इसका प्रैक्टिस जरूर आप कीजिएगा। क्लियर। साथ ही साथ यूनिट जो थर्ड आपका टॉपिक है वो है आपका floating point, floating point arithmetic. Clear, floating point arithmetic को आप कर लीजिएगा। तो यूनिट नंबर सेकंड का यह पूरा फंडामेंटल है। अगर आपके पास वक्त बचता है, टाइम बचता है, तो यूनिट नंबर फर्स्ट के मैं टॉपिक को बता दे रहा हूँ, उसको भी आप कवर अप कर लीजिएगा, जो कि आपके लिए थोड़ा सा आसान हो जाएगा, क्योंकि यूनिट नंबर फर्स्ट थोड़ा सा कह सकते हैं कि ज़्यादा बड़ा यूनिट है, ज़्यादा बड़ा है। तो यूनिट नंबर फर्स्ट के अंदर जो आपका पहला है वो आपको कंप्यूटर के बारे में पता होना चाहिए, उसका प्रॉपर डायग्राम पता होना चाहिए। और बेसिकली COA के अंदर आपको डायग्राम का रिप्रेजेंटेशन करना बेहद ज़रूरी है, उसमें आपको कमांड होना बेहद ज़रूरी है, आना चाहिए आपको। और उसके बाद आपको पता होना चाहिए स्टेक ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है। क्लियर, स्टेक ऑर्गेनाइजेशन इसमें कौन-कौन से टाइप्स आते हैं, मेमोरी स्टेक क्या होता है, रजिस्टर स्टेक क्या होता है, साथ ही साथ आपको बस स्ट्रक्चर पता होना चाहिए। क्लियर। और लास्ट टॉपिक हमने रखा है इसमें इंस्ट्रक्शन एंड टाइप। जी हाँ दोस्तों, इंस्ट्रक्शन आपको पता होना चाहिए, उसका टाइप पता होना चाहिए। तो ये बेसिकली इतने टॉपिक हैं, इतने पॉइंट हैं जिनका क्लियर होना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। और इसका नोट्स ऑलरेडी अवेलेबल है, बहुत सारे बच्चों ने उसको एक्सेस भी किया है और मे बी चांसेस हैं कि एग्जामिनेशन आप बेहतर नंबरों से पास कर सके, इसकी उम्मीद मैं पूरी करता हूँ। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट करके टेलीग्राम के माध्यम से आप ले सकते हैं, अदरवाइज आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो सीरीज को भी देख सकते हैं। जैसा आपको बेहतर लगे आप कर लीजिएगा, आपके लिए बेहतर होगा। और अगर आपको लगे कि हाँ हमारा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक और सब्सक्राइब भी कर ही दीजिएगा इस वीडियो को, और ज़्यादा से ज़्यादा इसको भी शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.